नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल नौकरी एग्ज़ाम वाला में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम pedagogy पर आधारित 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं। ये भाग दो है, पहला भाग हम अपलोड कर चुके हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और साथ ही आपकी स्क्रीन पर दिए गए आई नोटिफिकेशन जो right hand side top corner पर मौजूद है उसमें आपको मिल जाएगा पहली वाली वीडियो का यानी पार्ट वन का लिंक। तो दोस्तों बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है वो है, विस्मृति कम करने का उपाय है। विस्मृति कम करने का उपाय है। ऑप्शन एक, सीखने की त्रुटि विधि। ऑप्शन दो, सीखने में कमी। ऑप्शन नंबर तीन, पाठक की पुनरावृत्ति। चार, स्मरण करने में कम ध्यान देना। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, पाठ की पुनरावृत्ति करना विस्मृति यानी भूलने को कम करने का उपाय है, एकमात्र उपाय है। अगर आप बार बार याद किए हुए को भूल जाते हैं तो उस पाठ की या उन प्रश्नों की आपको पुनरावृत्ति या बार बार रिपीट करने पड़ेंगे वो प्रश्न, जिससे आपकी भूलने की समस्या को दूर किया जा सकता है। पाठ की पुनरावृत्ति विस्मरण स्मृति का एक नकारात्मक या ऋणात्मक पक्ष है। मेलडार्ड ने उन्नीस में विस्मरण को एक नकारात्मक धारणा माना है। इस प्रकार पाठ की पुनरावृत्ति द्वारा ही धारणा यानी धारण रिटेंशन को बढ़ाया जा सकता है, यानी याद जो करने की पावर है उसको बढ़ाया जा सकता है केवल पुनरावृत्ति यानी रिवीजन के द्वारा ही, और विस्मृति को कम किया जा सकता है और जो आप भूल जाते हैं बार बार उस आदत को कम किया जा सकता है। प्रश्न नंबर दो, क्रोध एवं भय किसके प्रकार हैं? ऑप्शन एक संवेग, ऑप्शन दो अभिप्रेरणा, ऑप्शन तीन परिकल्पना, ऑप्शन चार मूल प्रवृत्ति। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, क्रोध एवं भय संवेग के प्रकार होते हैं। संवेग, क्रोध व भय संवेग का प्रकार है। मैकडूगल द्वारा इसी प्रकार के चौदह संवेगों की व्याख्या की गई है। संवेग एक जटिल अवस्था होती है जिसमें कुछ आंगिक प्रतिक्रियाएं जैसे हृदय की गति में परिवर्तन, रक्तचाप में परिवर्तन, सांस की गति में परिवर्तन, इसके अलावा बाहरी अंगों में परिवर्तन हो जाते हैं।
अगला प्रश्न है, दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार यानी बाहरी व्यवहार की नकल क्या कहलाती है? ऑप्शन एक अनुकरण, ऑप्शन दो सीखना, ऑप्शन तीन कल्पना, ऑप्शन चार चिंतन। सही उत्तर है अनुकरण। अगर हम किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा जो व्यवहार किया जा रहा है उसकी नकल करते हैं तो उसको अनुकरण करना कहते हैं। अनुकरण या नकल दूसरे व्यक्तियों के बाहरी व्यवहारों की नकल करना ही अनुकरण समान प्रदर्शन किया जाता है तो वह अनुकरण की श्रेणी में आता है। अगला प्रश्न है, यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव नए प्रकार के सीखने में सहायता करते हैं तो उसे कहते हैं। ऑप्शन एक सकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण, ऑप्शन दो नकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण, ऑप्शन तीन प्रशिक्षण स्थानांतरण, ऑप्शन चार सीखना। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक सकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण। यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव नए प्रकार के सीखने में सहयोग या सहायता करते हैं तो उस प्रकार के प्रशिक्षण को सकारात्मक प्रशिक्षण कहते हैं। धनात्मक अंतरण को सकारात्मक अंतरण भी कहा जाता है। जब पूर्व अर्जित ज्ञान नवीन जीवन नवीन ज्ञान को अर्जित करने में सहायक होता है तो उसे धनात्मक या सकारात्मक सकारात्मक अंतरण कहते हैं। प्रश्न नंबर पाँच, सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को कहते हैं। स्मृति, कल्पना, विस्मृति या ध्यान। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन विस्मृति, यानी सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को विस्मृति कहते हैं, यानी भूलने की आदत कहते हैं। विस्मृति या विस्मरण भूलने से संबंधित है। जब सीखा हुआ ज्ञान धारणीय न हो या धारण न किया जा सके तो विस्मरण या भूलने की आदत उत्पन्न होती है। प्रश्न नंबर छः, टर्मन के अनुसार नब्बे से सौ बुद्धि लब्धि का बालक माना जाता है। ऑप्शन नंबर एक सामान्य बुद्धि वाला, ऑप्शन दो मंद बुद्धि, ऑप्शन नंबर तीन श्रेष्ठ बुद्धि, ऑप्शन नंबर चार क्षीण बुद्धि। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक सामान्य बुद्धि वाला। जिस बच्चे की बुद्धि लब्धि या आई क्यू इंटेलिजेंस क्वोशेंट 90 से 100 के बीच होता है वह बालक सामान्य बुद्धि वाला माना जाता है।
सामान्य बुद्धि टर्मन के द्वारा बुद्धि लब्धि की अवधारणा को प्रतिपादित किया गया था, जिसमें मानसिक और तैथिक आयु, मानसिक यानी मेंटल एज और तैथिक आयु यानी क्रोनोलॉजिकल एज, बुद्धि लब्धि आईक्यू ज्ञात करने की जाती है। बुद्धि लब्धि मानसिक आयु, बुद्धि लब्धि बराबर होता है मानसिक आयु बटे तैथिक आयु मल्टीप्लाई हंड्रेड। इस प्रकार निन्यानबे से सौ के बीच की बालक सामान्य बुद्धि लब्धि वाला बालक कहलाएगा। अगला प्रश्न है, हाल का सिद्धांत निम्न में से किसकी व्याख्या करता है? हाल का सिद्धांत निम्न में से किसकी व्याख्या करता है? ऑप्शन एक अधिगम में अभिप्रेरण की भूमिका की, ऑप्शन दो बुद्धि की प्रकृति, ऑप्शन नंबर तीन मूल्यों का विकास, ऑप्शन नंबर चार किशोरों का मनोविज्ञान। तो सही उत्तर है हाल का सिद्धांत किशोरों के मनोविज्ञान की व्याख्या करता है। हॉल का सिद्धांत जो होता है वो किशोरों के मनोविज्ञान से संबंधित होता है। किशोरों का मनोविज्ञान हॉल ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने पहले अमेरिका में किशोरावस्था का वैज्ञानिक अध्ययन किया। हॉल एक ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने पहली बार सबसे पहले अमेरिका में किशोरावस्था का मनोवैज्ञानिक या वैज्ञानिक अध्ययन किया था। हाल के अनुसार किशोरावस्था आंधी तूफान की अवस्था मानी जाती है। यह एक तनाव और तूफान की अवस्था होती है। अगला प्रश्न है, मानव व्यक्तित्व के मनोलैंगिक विकास को निम्न में से किसने महत्व दिया था? मानव व्यक्तित्व के मनोवैज्ञानिक या मनोलैंगिक विकास को किसने महत्व दिया था? ऑप्शन एक हॉल ने, ऑप्शन दो कैमनियस ने, ऑप्शन तीन हॉलिंगवर्थ ने, ऑप्शन चार फ्रायड ने। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार फ्रायड ने मानव व्यक्तित्व के मनोलैंगिक विकास को महत्व दिया था। फ्रायड ने, मनोवैज्ञानिक फ्रायड ने मानव के मनोवैज्ञानिक विकास का सिद्धांत सिगमंड फ्रायड महोदय द्वारा दिया गया था, जिसमें उन्होंने इड, ईगो और सुपर ईगो की अवधारणा पेश की थी। फ्रायड ने सबसे पहले मनोवैज्ञानिक विकास का सिद्धांत दिया था, जिनका पूरा नाम सिगमंड फ्रायड था। उन्होंने इड, ईगो और सुपर ईगो की अवधारणा। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला को किसने स्थापित किया था? विश्व की प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला किसने व्यवस्थित या स्थापित की थी? ऑप्शन एक सिगमंड ने, ऑप्शन दो डब्ल्यू बुंट ने, ऑप्शन तीन पावला ने, ऑप्शन चार वाटसन ने। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो डब्ल्यू वुंट द्वारा विश्व की प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित की गई थी। उनके अनुसार विलियम वुंट ने मनोविज्ञान का प्रथम प्रयोगशाला अठारह सौ उनासी ईस्वी में जर्मनी में स्थापित की थी, जिसमें उन्होंने सहयोगियों के साथ प्रत्यक्षण, संवेदना, दयात एवं संवेग जैसी प्रमुख मानसिक क्रियाओं का अध्ययन किया था। दोस्तों, आपको बता दें कि ये pedagogy सीरीज का पार्ट टू है। आज की इस वीडियो में हम दस महत्वपूर्ण प्रश्नों को चुन रहे हैं, जिसका ये अंतिम प्रश्न है, पार्ट दो का अंतिम प्रश्न है और वह प्रश्न है, गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला किसने रखी थी? गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला किसने रखी थी? प्रश्न को ध्यान रखना चाहिए। इसके ऑप्शन है मैक्स वर्थीमर, ऑप्शन दो फ्रांज ब्रेंटानो, ऑप्शन तीन एडगर रूबिन, ऑप्शन चार कर्ट लेविन। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक मैक्स वर्थीमर गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला रखने वाले थे, यानी गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला मैक्स वर्थीमर ने रखी थी। उनके अनुसार गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला चार जर्मन मनोवैज्ञानिक मैक्स, पहले हैं उनमें से मैक्स बथी बथीमर, दूसरे हैं वोल्फगैंग, तीसरे हैं कोहलर, चौथे हैं कुर्ट कोफ्का और साथ में थे लेविन। इन सबने मिलकर गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला रखी थी। ये सभी मनोवैज्ञानिक जर्मन यानी जर्मनी के रहने वाले थे। ये ध्यान रखने योग्य बात है कि ये सभी वैज्ञानिक Max Wertheimer, Wolfgang Kohler, Kurt Koffka और लेविन सभी जर्मनी से संबंध रखते थे। इन्होंने गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला रखी थी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही, जिसमें 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने चुना था। आशा करते हैं ये महत्वपूर्ण प्रश्न आपको आने वाले विभिन्न प्रकार के शैक्षणिक या अध्यापक से संबंधित परीक्षाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, आपको सफलता दिलाने में। दोस्तों, वीडियो को ज़रूर लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें और अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें, जिससे हमारी आने वाली नई नवेली वीडियोज़ का आपको भरपूर फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद आपका महत्वपूर्ण समय देने के लिए और आपके सुखमय भविष्य की हम कामना करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।